Hello friends, welcome to UPSC EUREKA. Basically Indo-Pacific Economic Framework का घोषणा किया गया है joe biden के द्वारा, जो यूएस के प्रेसिडेंट है, और इसमें India भी ज्वाइन किया है। और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हम लोग देख लेते हैं कि ये जो एफर्ट है यूएस प्रेसिडेंट का indo-pacific Economic Framework बनाने का, ये बेसिकली चाइना का जो बढ़ता हुआ क्लाउड है स्पेशली एशिया और साउथ ईस्ट एशियन नेशंस में economic sphere में, उसको काउंटर करने के लिए ये किया गया है। और ये Biden ने जो IPEF का घोषणा किया था, पहली बार इसके बारे में बोला था, वो October 2021 में East Asia Summit में बोला था। सो सेकेंड लाइन में आप देख सकते हो कि Biden first spoke about the IPEF at the October 2021 East Asia Summit. और IPEF बेसिकली फोर पिलर पर आधारित है। और ये जो घोषणा किया गया है IPEF का, indo-pacific Economic Framework का, on the sidelines of Quad summit जो Japan में हो रहा है, जिसमें कि India, Australia, Japan और United States members हैं, इसके साइडलाइंस पर इस indo-pacific Economic Framework का घोषणा किया गया है। तो ये भी आपको याद रखना है। और ये जो IPEF है फोर पिलर पर आधारित है। पहला है सप्लाई चेन रेजिलियंस, सेकंड है clean energy decarbonization infrastructure, third है आपका taxation and anti-corruption, and fourth है fair and resilient trade. So basically ये चार पिलर पर आधारित IPEF है। और इसमें joining countries को आपको देखना है तो चार कंट्री जो कि क्वाड के मेंबर है, United States, Australia, India and Japan. तो ये चार कंट्री प्लस नाइन कंट्रीज जो है ज्वाइन किया है। तो नाइन कंट्रीज़ में Brunei है, Indonesia है, Malaysia है, New Zealand है, फिलीपींस है, Singapore है, south korea है, थाईलैंड है, वियतनाम है। सो इसमें चाइना नहीं है और ताइवान भी नहीं है। सो आप ध्यान रखना इसमें कि चाइना, ताइवान नहीं है। सो आपको इसके साथ साथ RCEP, regional comprehensive economic partnership जो ग्रुपिंग है उसके बारे में भी जानना चाहिए, और TPP जो ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप है उसके बारे में भी आपको इंफॉर्मेशन कलेक्ट करना चाहिए। तो इसके बारे में आप कमेंट में, कमेंट सेक्शन में जा कर के बता सकते हो कि RCEP में India मेंबर है या नहीं है और TPP का क्या अभी स्टेटस है। सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट था regarding indo-pacific Economic Partnership, जो कि अभी जो quad summit चल रहा है उसके साइडलाइन पर इसको, इसका घोषणा किया गया है। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है खासकर चाइना के बढ़ते क्लाउड को रोकने के लिए, और India भी इसमें ज्वाइन किया है। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन था आपका regarding indo-pacific Economic Partnership.